नमस्कार, प्यारे बच्चों, मैं डॉक्टर बिंदो पांडे, AD राजकी कन्या इंटर कॉलेज गोरखपुर से आप सभी लोगों का कक्षा 11 की समाज सास्तर की कक्षा में स्वागत करती हूँ प्यारे बच्चों, आज हम सामाजिक संस्थाओं को समझना इस पाठ को पढ़ेंगे, इस पाठ को हम पांच भागों में बाठ करके पढ़ने वाले हैं, आज इसका प्रधम भाग हम लोगों की पाठ्थे वस्तु है तो आईए बच्चों, हम एक द्रश्ची डालते हैं और समझते हैं कि हमारी आज की पाठ्थे वस्तु क्या है बच्चों, हमारे आज के जो मुख्य विचारविंदु हैं, वह हैं सामाजिक संस्था किसे कहते हैं सामाजिक संस्थाओं के कितने प्रकार होते हैं, इसे हम आज के पाठ में समझेंगे और जब हम सामाजिक संस्थाओं के प्रकार को समझ लेंगे, तब हम परिवार संस्था को विशेश रूप से पढ़ेंगे तो आईए बच्चों, हम सरवप्रथम जानते हैं कि सामाजिक संस्था किसे कहते हैं सामाजिक संस्थाओं को सामाजिक मानकों, आस्थाओं, मूल्यों और समाज की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए निर्मित संस्थाओं की भूमिका के जटिल ताने बाने के रूप में देखा जाता है अर्थात जो सामाजिक संस्थाओं हैं वह सामाजिक मानकों अर्थात प्रत्यक समाज का कुछ न कुछ मानक होता है, कुछ न कुछ नियम होता है उन नियमों, उस सम्मंधित समाज के आस्थाओं और उस समाज के मानवीय मुल्यों, सामाजिक मुल्यों, राश्रिय मुल्यों और समाज की क्या आवशक्ता है? उस आवश्यक्ताओं को पूरा करने के लिए सामाजिक संस्थाओं का निर्मान होता है सामाजिक संस्थाओं की भूमिका इनी के इर्दगिर्द घूमती है बच्चों यहां हम लोग एक द्रश्ची डालते हैं कि महत्तुपूर्ण सामाजिक संस्थाएं कौन-कौन से हैं इन संस्थाओं को दो भागों में बाटेंगे अनौपचारिक संस्थाएं और अपचारिक संस्थाएं अनौपचारिक संस्था अर्थात जो किसी लिखित नियम अथवा लिखित कानून पर आधारित नहों करके कुछ प्रथाओं, रिवाजों, रेतियों के अंतरगत संचालित होती हों उन्हें अनौपचारिक संस्थाएं कहा जाता है इसके अंतरगत परिवार संस्था आती हैं, विवाह संस्था और नातेदारी संस्था अनौपचारिक संस्थाओं के अंतरगत आते हैं अब आपचारिक संस्था वे संस्थाएं जिनका लिखित नियम हो जिन नियमों के पीछे कानून की शक्त हो वह आपचारिक संस्थाएं कहलाती हैं इसके अंतरगत मुख्यत या दो संस्थाएं हैं कानूनी संस्थाएं और सैक्षिक संस्थाएं जो सिक्षा जगत से सम्मंधि स्थापित हैं वह संस्थाएं और चारिक संस्थाओं के अंतरगत आती हैं बच्चों संस्था उसे कहा जाता है जो स्थापित या कम से कम कानून या प्रथा द्वारा स्वीकृत नियमों के अनुसार कारे करती हैं अर्थात संस्था वह हैं जिसका कुछ नियम हो अधवा वह प्रथा द्वारा कुछ रीति रिवाजों द्वारा संचालित होता हो उसे संस्था कहते हैं और उसके नियमित तथा निरंतर कारे संचालन को इन नियमों के काम जाने बिना समझा नहीं जा सकता है अर्थात जिस संस्था का जो नियम है उसको जाने बिना उस संस्था के कारे संचालन को हम नहीं समझ सकते हैं ये संस्थाएं ब्यक्तियों पर प्रतिबंद भी लगाती हैं और ब्यक्तियों को आवसर भी प्रदान करती हैं ये सामाजिक संस्थाएं सामाजिक जरूरतों को पूरा करने के लिए विद्यमान होती हैं बच्चों हम परिवार संस्था को देख ले जिसे हम आज विशेश रूप से पढ़ने वाले हैं तो हम सरप्रथम जानते हैं कि परिवार क्या होता है मूल परिवार को और द्योगिक समाज की आवश्यक्ताएं पूरी करने वाली एक सरवोत्तम साधन संपन निकाय के रूप में देखा जाता है अर्थात जो और द्योगिक समाज है उसके लिए श्रम की उपलब्धता परिवार द्वारा ही होती है ऐसे में परिवार में घर का एक सदस्य बाहर से कारे करता है और दूसरा सदस्य घर वबचों की देखभाल करता है बिभिन समाजों में परिवार के भिन भिन रूप पाये जाते हैं उनको हम यहां देखते हैं हमारा पहला प्रकार है कि यदि हम आवास या स्थान के आधार पर परिवार का प्रकार समझें तो यहां प्रकार दो प्रकार का होता है पित त्रिस्थानिक और दूसरा है माज त्रिस्थानिक अर्थात जब विवाह के बाद कन्या अपने पिता का घर छोड़ करके पती के घर चली जाती है पती के घर में निवास करने लगती है उसके बच्चे भी वहीं जन्म लेते हैं और उस परिवार के भरण पोशन का उत्तरदाईत पिता पर होता है वह पित्र स्थानिक परिवार खहलाता है इसमें परिवार का मुखिया पिता होता है मात्र स्थानिक में माता परिवार की मुखिया होती है और किनी किनी स्थानों पर जो बच्चे जन्म लेते हैं उनके पिता नियत नहीं होते हैं, कि उनके वास्तविक पिता कौन है, माता ही उस परिवार में सरवे सरवा होती है, यह मात्रिस्थानिक परिवार का स्वरूप है, यह आवास और स्थान के आधार पर हमने समझा है, हमने जाना है कि जब हम आवास या स्थान के आधार पर पित्रिस्थानिक और मात्रिस्थानिक अब हम दूसरे प्रकार भी देखते हैं आधिकार और प्रभाव के आधार पर यदि हम आधिकार और प्रभाव के आधार पर पर परिवार का विभाजन करें तो भी परिवार दो प्रकार के हैं पित्रिसत्तात्मत और मात्रिसत्तात्मत अर्थात जिस परिवार में पिता का प्रभाव सर्वाधिक हो पूरे परिवार के भरण पोशन का कार्य पिता करता हो परिवार का समस्त निर्णे पिता लेता हो बहप पित्र सत्तात्मक परिवार कहलाता है मात्र सत्तात्मक परिवार दिस परिवार की मुखिया महिला हो पूरे परिवार का उत्तरदायत महिला पर हो और समस्त निरणे महिला ले वह मात्र सत्तात्मक परिवार कहलाता है वंश के आधार पर जब परिवार का वंश पिता के नाम पर संचालित हो तो वहाँ पित्रिवंशी ये परिवार कहलाता है और जब माता के नाम से वंश का संचालन हो तो वहाँ मात्रिवंशी ये परिवार कहलाता है इस प्रकार वच्चों हमने आवास या निवासस्थान के आधार पर परिवार का प्रकार देखा अधिकार और प्रभाव के आधार पर परिवार देखा और वंच के आधार पर परिवार देखा कुल मिला कर हमने यहीं समझा कि परिवार मुख्यता दो प्रकार के होते हैं या तो उसमें पिता प्रधान होता है या माता प्रधान होती है परिवार के कुछ और प्रकार भी देखने को मिलते हैं जन्म का परिवार और प्रजनन का परिवार जन्म का परिवार अर्थात बच्चा जिस परिवार में जन्म लेता है वह उसके जन्म का परिवार होता है प्रजनन का परिवार अर्थात इस्त्रिया पुरुष जिस परिवार में सम्मिलित हो करके संतानूत पत्ति करते हैं अपनी पेड़ी को आगे बढ़ाते हैं, वह उनके प्रजनन का परिवार होता है एक विभाजन और है एकल परिवार और सन्युक्त परिवार एकल परिवार अर्थात जिसमें माता-पिता और अविवाहित बच्चे सम्मिले थे जो एक ही छत के नीचे निवास करते हैं, एक ही रसोई में बना हुआ भोजन करते हैं वह एकल परिवार कहलाता है सन्युक्त परिवार जिसमें कई भाईयों का परिवार या एक साथ जब कई पेढ़ियां कम से कम तीन से अधिक पेढ़ियां जब एक साथ निवास करती हैं एक ही छत के नीशे निवास करती हैं और एक ही रसोई का बना हुआ भोजन करती हैं वह संयुक्त परिवार कहलाता है महिला प्रधान परिवार जिस परिवार की मुखिया महिला हो वह महिला प्रधान परिवार कहलता है जब पुरुष शहरी खेत्रों में चले जाते हैं तो महिलाओं को हल चलाना पड़ता है अर्थात खेती करनी पड़ती है खेती के कारियों का प्रबंधन वो महिलाएं करती हैं कई बार वे अपने परिवार की एक मात्र भरण पोशन करने वाली बन जाती हैं अर्थात परिवार के भरण पोशन का उत्तरदाई तो महिला पर ही होता है ऐसे परिवारों को महिला प्रधान परिवार कहा जाता है इनका उदारण उत्तरी आंध प्रदेश में एक कोलम जन जाती समुदाय है वहाँ पर इस प्रकार का परिवार पाया जाता है बचों परिवार पर यह आरोप लगता रहा है और कहीं कहीं पर यह सत्य भी है कि परिवार लिंगवादी होता है लिंगवादी होने से तात पर यह है किसी लिंग विशेश को विशेश प्रश्य मिलना और किसी लिंग विशेश को उपेक्षित करना आज भी यही विश्वास है कि लड़का बृध्धावस्था में अविभावकों की सहायता करेगा और लड़की विवाह करके दूसरे के घर चली जाएगी इस तरह लड़कियों की वो पेक्षा की जाती है यह भावना अविभावकों के मन में आ जाती है कि बेटा ही हमारे वन्ष को आगे बढ़ाएगा वही हमारे काम आएगा वही हमारा भरण पोशन करेगा लड़कियों को विशेश ध्यान देना उनको सिक्षा देना दूसरे के आंगन में लगे हुए वरिक्ष को सीचने के बराबर है तब इस तरह की इस्थिती उत्वपन्न होती है कि लड़कियों की परिवार में उपेक्षा होने लगती है भारत में यह इस्थिती अनेक स्थानों पर पाई जाती है इसी भावना के कारण कन्या भूड हत्या वो बढ़ावा मिलता है 2001 की जनगर्ना के अनुसार भारत में प्रती हजार लड़कों पर 997 लड़कियां ही मत्र है भारत के कुछ प्रदेश जो सम्रिध है परंत वहाँ पर हालाद बहुत ही कठिन है लड़कियों का रेशियों लड़कों के मुकाबले बहुत ही कम है ये राज्य हैं पंजाब, हर्याणा, महाराष्ट, पश्चिनी उत्तरप्रदेश, आजी इन स्थानों पर कन्या भूड हत्या या कन्या के जन्म के बाद उनकी हत्या बहुत अधिक संख्या में प्रचलित है, जिस कारण लड़कियों की संख्या लड़कों के मुकाबले बहुत ही कम हैं और विवाह के लिए लड़कों को अन्य प्रदेशों से लड़कियां लानी पड़ती हैं बहुत ही दयानी ये इस्थिती है इन लोगों की बच्चों हम परिवार को बिभिन्न विद्वानों की द्रश्ट से भी समझ लेते हैं कि जो हमारे विद्वान है वह परिवार किसे समझते हैं उनकी द्रश्टी में परिवार क्या होता है हमारे एक बहुत ही प्रसिद्ध विद्वान है मैं काईवर इनके अनुसार परिवार बच्चों की उत्पति एवं पालन पोशन की व्यवस्था करने हैं तू परिवार रूप में निश्चित और स्थाई योन सम्मंद से परिभाशित एक समूभ है मैं काईवर की अनुसाल निश्चित और स्थाई योन सम्मंद से परिभाशित अर्थात निश्चित व्यक्तियों के निश्चित सम्मंद से जो बच्चे उत्पन हुए हैं उन बच्चों की उत्पत्त और उनके पालन पोशन की व्यवस्था करने हैं तू जो समूह बना है उसे परिवार कहते हैं इनकी अनुसार पति-पत्नी और बच्चे मिलकर परिवार बनाते हैं एक दूसरे विद्वान है क्लेयर इन्होंने भी यही कहा है कि परिवार पति-पत्नी एवंग बच्चों से निर्मित एक जैविक सामाजिक एकाई है अर्थात परिवार में जैविक माता-पिता और जैविक संतान निवास करते हैं दूसरे हमारे औन्य विद्वान है वर्गेस एवंग लाव यह हमारे दूसरे अन्य विद्वान है इनके अनुसार परिवार उन व्यक्तियों का एक समूह है जो विवाह रक्त या गोद लेने के वंधनों से जुड़े हुए हैं एक ग्रहस्थी का निर्माण करते हैं और पति-पत्नी, माता-पिता, पुत्र और पुत्री, भाई और बहन अपने-अपने क्रमशह सामाजिक कारियों अंतह क्रिया एवं अंतह संचार करते हुए तथा एक सामान्य संस्कृति का निर्माण करते हैं बहुत ही उत्तम परिवाशा इन्होंने दी हैं इन्होंने इस तरफ ध्यान आक्रिष्ट किया कि हर परिवार की एक संस्कृति होती है एक परिवार का नियम होता है और प्रत्येक परिवार में हर सदस्य का कुछ निर्धारित कारिय होता है कुछ निर्धारित उत्तरदाईत तो होता है बच्चा उन सारे उत्तरदाईत्मों को सीखते हुए अपने परिवार की संस्कृति में पलता बढ़ता है और एक सुयोग्यनागरिक बनता है बच्चों अब हम द्रश्टी डाल लेते हैं कि परिवार की क्या विशेष्टा होती है परिवार योन विवस्था करता है अर्धात मनुष्य की योन आवश्यक्ता की तुष्टी स्वस्थरूप से हो सके इसलिए परिवार का स्तित्व प्रारम्भ हुआ मनुष्य पशुवत आचरन छोड़ करके स्वस्थ जीवन का निर्वाह करे इस हेत परिवार का विकासुआ परिवार संस्था की स्थापना हुई दोसरी विशेष्टा है नामकरण की प्रथा प्रतेक परिवार किसी न किसी नाम, किसी न किसी वंश के नाम से जाना जाता है आपने इतिहास में भी सुना चोहान बंस, परमार वंस, सिसोधिया वंस ये एक परिवार का नाम है और यह नामकरण परिवार की विशेष्टा है परिवार की बंशावली का क्रम अपने ही ढंका होता है यह बंशावली या तो पुरुष के नाम पर आधारित होती है अथवा इस्त्री के नाम पर आधारित होती है यह बंशावली किसी के नाम पर जानी जा सकती है यदि पित्रिप्रधान परिवार है तो मन्शावली का नामकरण पुरुष के नाम पर होगा और यदि मात्रिप्रधान परिवार है तो इस्त्री के नाम पर उस परिवार को जाना जाएगा आर्थिक व्यवस्था प्रतेक परिवार को आर्थिक आवश्यक्ताओं की पूर्ति है तो कोई ने कोई आर्थिक कारे करना पड़ता है परिवार का मुखिया कोई व्यवसाय करता है तथा परिवार के भरण पोशन के लिए धन कमाता है परिवार के हर सदस्य का भरण कोशन हो यह मुखिया का सरव प्रमुख उत्तरदायत तो होता है सामान्य आवास त्रत्येक परिवार का एक आवास होना आवश्यक है परिवार को निवास घर तो चाहिए ही निवास स्थान के बिना बच्चों का आलन पोशन और उनके जन्म के कार्य को यह थेश्ट रूप से पूर्ड करना कठिन होगा इसलिए सामान्य आवास की दिवस्था होना परिवार के लिए आवश्यक है सारभाव मिक्ता परिवार सरवादिक सार्वभावमिक समुह है मानव इतिहात में यह सर्वप्रथम संस्था है कोई भी समाज अथवा संस्कृत ऐसी नहीं होगी जिसमें परिवार का कोई न कोई रूप या परिवार का अस्तित्व न रहा हो हर संस्कृत में हर काल में परिवार का अस्तित्व रहा है परिवार का स्वरूप रहा है भावनात्मका अधार परिवार जो है यहां समाज की मौले की काई है यहां योउन्सम्मंद, संतानोग पादन, मात्रिवाद चल्य तथा पैत्रिक संरक्षण की मूल प्रवृत्तियों पराधारित है परिवार में स्त्रेपुरुस के स्वस्थ यौन संबंध स्थापित होते हैं संतान का जन्म होता है संतान को मात्रिवासल्य और पिता का संरक्षन प्राप्त होता है यहां परिवार की मूल प्रवर्तियां है सीमित आकार परिवार एक सीमित स्वरूप में होता है परिवार की जो संस्था है उसका एक सीमित स्वरूप होता है क्योंकि इसकी सदस्यता जन्म मूलक होती है रशनात्मक प्रवाव परिवार का जो सकारात्मक या नकारात्मक स्वरूप होगा उसका उसके सदस्यों पर काभी प्रभाव पड़ता है परिवार ब्यक्तियों के चरित्रों को ढालता है परिवार ब्यक्ति के ब्यक्तित्व की संदचना को प्रभावित करता है केंद्रिय स्थिति परिवार सभी अन्य सामाजिक समूहों का खेंद्र है सारे सामाजिक समूह परिवार से हिस अंचालित होते हैं प्रतेक मनुष्य किसी न किसी परिवार का सदस्य होता है संपूर्ण सामाजिक संद्चना पारिवारिक इकाईयों की निर्मित है सदस्यों का उत्तरदायित्व परिवार में बच्चा सामाजिक दायित्व का अर्थ एवंग सहयोग की आवश्चक्ता को सीखता है हमारा समाज के प्रति क्या उत्तरदायित्व है या हमें किसका सहयोग राप्त करना चाहिए या किसका सहयोग लेना चाहिए यह बच्चा परिवार में ही सीखता है सामाजिक नियमन परिवार सामाजिक रीत रिवाजों एवंग कानूनी नियमों से विशेश तया सुरक्षित होता है परिवार के नियमों को भंग करना आसान नहीं होता जिस परिवार का जो नियम है उस नियम को तोड़ना बच्चे के लिए या परिवार के किसी भी सदस्य के लिए आसान नहीं होता परिवार संस्था की व्यवस्था क्यों? बच्चों, हम ये जान लें कि परिवार संस्था की विवस्था करने की क्या आवश्यक्ता है पहली आवश्यक्ता तो है कि लेंगिक आवश्यक्ता की तुष्ट यह परिवार का सरवप्रथम और अनिमारे कार्य है हमारे प्राचीन आचार्य मनु तथा वात्यायन ने भी इसे परिवार का मुख्य उद्देश्य कहा है संतानोज पत्ति तथा पालन पोशण प्रजाति की निरंतर्ता को स्थिर बनाये रखना हमारी प्रजाति सुरक्षित संरक्षित रहे इस हेत परिवार का होना बहुत आवश्यक है परिवार प्रजाति को इस्थिर रखने में सहायक होता है संतानोज पत्ति तथा बच्चों के पालन पोशण के लिए परिवार सर्वोत्तम संस्था है घर की व्यवस्था मनुष्य की अन्य आवश्यक्ताओं में घनिष्ट मानवी अनुक्रिया की आवश्यक्ता महत्तपुर्ण है मनोवैज्यानिकों का विचार है कि मन्सिक परिशानियों ब्यवहार सम्मंदी समस्याओं का सबसे प्रमुक अकेला कारण है प्रेम का अभाव और यह प्रेम ब्यक्ति को या बच्चे को परिवार में ही प्राप्त होता है यदि बच्चा परिवार में उपेक्षित रहता है तो वह अपराधी प्रवृत्तिका हो जाता है गानिष्ट साथियों के छोटे से दाइरे में सनेह एवं मदुर संबंधों का जब अभाव होता है तो मनुष्य अपराध की तरह प्रवृत्त होता है इसलिए घर की व्यवस्था होना घर का प्रेमों में वातावरन होना बहुत अनिवारी है स्वास्ति संबंधी आवशक्ता बच्चों को या परिवार के सदस्यों को स्वास्ति की देखभाल के लिए परिवार की आवशक्ता होती है नागरिक बनाना, परिवार जो है नागरिक गुणों की पाठ्शाला है बच्चा परिवार में ही प्रेम, सहयोग, त्याग, आज्यापालन, अनुशाशन आदिगुणों को सीखता है और इन गुणों को सीख करके एक सब्व्य और अच्छा नागरिक बनता है समाजी करण, परिवार समाजिक रीत रिवाजों का ज्यान कराता है यह अपने सदस्यों पर समाजिक नियंतर्ण रखता है जिससे संगठित समाज की स्थापना में सहायता मिलती है और परिवार संस्कृति का भी रक्षक होता है बच्चों, अब हम इस पार्ट पर आधारित अभ्यास प्रश्ण को देख लेते हैं अभ्यास प्रश्ण, हमारा पहला प्रश्ण है परिवार का अर्थ और स्वरूप लिखिए दूसरा प्रश्ण, परिवार के प्रकार का मिशलेशन करिए और तिसरा प्रश्ण है परिवार का क्या सामाजिक महत्त है बच्चों आशा है आपको यह पाठ समझ में आ गया होगा शेश अगली कक्षा में पढ़ेंगे धन्यवाद